Hello friends, welcome to GradePlus Academy. देखिए, हम लोग दो वीडियो Indian Geography में हमने आपको बताया था जिसमें हिमालय से रिलेटेड यानी हिमालय का विभाजन अगर हम बात करते हैं या डिवीजन ऑफ हिमालय की बात करते हैं तो उसमें क्या-क्या चीजें हैं, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने आपको पढ़ाया था ट्रांस हिमालय, तो ट्रांस हिमालय के बारे में कुछ चीजें हम देख लेते हैं। ट्रांस हिमालय ने हम आपको हम जब पढ़ा रहे थे ट्रांस हिमालय, तो उसमें हमने बताया था ट्रांस हिमालय की ऊंचाई लगभग कितनी है, 6000 मीटर। कितनी है? 6000 मीटर। और ये कहाँ पे इसका ज्यादा पार्ट, ये इसे तिब्बती हिमालय भी कहते हैं। तिब्बतन हिमालयाज या तिब्बती हिमालय क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका आधा जो पार्ट है या अधिकांश पार्ट वो कहाँ पे है, तिब्बत में पाया जाता है। ट्रांस हिमालय में हमने आपको और चीजें बताई थी, बहुत सारे दर्रे पाए जाते हैं, ये भी हमने बताया था। ट्रांस हिमालय दूसरी तरफ में यानी तिब्बत के पार्ट में होता है, जिसकी ऊंचाई छह हजार मीटर है। आज हम लोग जो डिस्कस करेंगे, आप देख पा रहे होंगे, आज हम लोग डिस्कस करेंगे ग्रेट हिमालय से रिलेटेड, यानी ग्रेट हिमालय से क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है ये हम लोग देखेंगे। सबसे पहले ग्रेट हिमालय, यहाँ आप देख सकते हैं ये ग्रेट हिमालय है। ग्रेट हिमालय का सबसे, इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें कि इसकी ऊंचाई कितनी है तो इकसठ सौ मीटर है। कितना है? इकसठ सौ मीटर इसकी ऊंचाई है ग्रेट हिमालय की। ग्रेट हिमालय, इसे हम महान हिमालय के नाम से जानते हैं, इसे हम हिमाद्री हिमालय के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसे हम क्या जानते हैं? हिमा, ये सदा हिमाच्छादित, आप सुनते होंगे कि कहीं हिमालय का बर्फ कहीं खिसक गया है या हिमालय कहीं गिर रहा है, अपरदन हो रहा है, इरोजन हो रहा है। तो ध्यान से देखेंगे इसमें एक एक टॉपिक, ये आपका हिमालय देख रहा है, हिमालय की अलग अलग चोटियां हैं, हिमालय का विस्तार जो है वो कहाँ से शुरू होता है, तो वो पंजाब में आप देखेंगे तो पंजाब में एक है जिसका नाम है नंगा पर्वत। नंगा पर्वत से लेकर कहाँ तक, तो नामचा बरवा पर्वत तक है। नामचा बरुआ, नामचा बरुआ पर्वत तक कौन सा है, तो नंगा पर्वत। इससे आप देखेंगे अलग अलग पर्वत है, इसी के बीच में अलग अलग चोटियां पाई जाती हैं, जैसे नंगा पर्वत हो गया, कामेत हो गया, बद्रीनाथ, उसके बाद नंदा देवी हो गया। फिर आप जाएंगे नेपाल में तो धौला धौलागिरी हो जाएगा, गौरी शंकर, छोयू, माउंट एवरेस्ट, मैकालू, फिर कंचनजंगा, फिर वहां पे अरुणाचल प्रदेश में आपको मिलेगा नामचा बरवा। इस तरीके से बहुत सारे माउंटेन रेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पहला यहाँ पे क्वेश्चन कह रहे हैं, इसमें आप देखेंगे आपसे कौन कौन सा क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है। इसमें लिखा है ग्रेट हिमालय। अगर हम ग्रेट हिमालय की बात करते हैं तो क्या क्या हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा ग्रेट हिमालय में। सबसे पहले ग्रेट हिमालय का अन्य नाम क्या क्या है, यानी और किन किन नामों से हम लोग ग्रेट हिमालय को जानते हैं। ग्रेट हिमालय की हिंदी होती है बृहद हिमालय। क्या होती है? बृहद का मतलब ही समझिए बड़ा होता है, बृहद का मतलब बड़ा या ग्रेट इसे कहा जाता है। दूसरा, इसे मुख्य हिमालय या मेन हिमालय के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? मेन हिमालय या मुख्य हिमालय के नाम से इसे जाना जाता है। पहला पॉइंट ये आप याद रखिएगा। इसे हिमाद्री हिमालय भी कहते हैं। हिमाद्री का मतलब यहाँ पे हमेशा ग्लेशियर या हिम भरे रहते हैं। ग्लेशियर हमेशा यहाँ पे ग्लेशियर क्या होते हैं, रहते हैं। ग्लेशियर यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं क्योंकि इसकी ऊंचाई कितनी है, इकसठ सौ मीटर है। इसे महान हिमालय कहा जाता है। क्या कहते हैं? महान हिमालय, हिमाद्री हिमालय, मुख्य हिमालय, ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर्वोच्च हिमालय भी इसे कहते हैं। हाईएस्ट, सर्वोच्च का मतलब होता है सबसे ऊंचा, हाईएस्ट हिमालय के नाम से इसे जाना जाता है। तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट होते हैं जो हमें याद करने होते हैं। आपसे पूछ लिया जाता है कि आपको ग्रेट हिमालय या बृहद हिमालय तो आपको पता होगा, लेकिन ये चारों पॉइंट्स आप ध्यान से देखेंगे। मुख्य हिमालय किसे कहते हैं? ग्रेट हिमालय को। इसे हिमाद्री हिमालय, महान हिमालय और सर्वोच्च हिमालय के नाम से जाना जाता है। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं तो उसमें देखेंगे कि इसकी औसतन ऊंचाई लगभग कितनी है, इकसठ सौ किलोमीटर मीटर है। इकसठ सौ किलोमीटर नहीं है, कितनी है? इकसठ सौ मीटर। इसकी औसतन जो ऊंचाई है वो कितनी है, तो इकसठ सौ मीटर है ऊंचाई इसकी। दुनिया की सबसे ऊंची चोटी कौन है? माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई आठ हजार आठ सौ पचास मीटर है। लगभग आप कह सकते हैं कि नौ किलोमीटर है। कितना है? लगभग ये नाइन किलोमीटर है, अबाउट नाइन किलोमीटर। ठीक, तो इसमें आप देखेंगे कि इसकी औसत ऊंचाई, आपको पॉइंट टू पॉइंट याद करना है, कीवर्ड आपको पकड़ना है। इसकी ऊंचाई कितनी होती है? इकसठ सौ मीटर होती है। हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी इसी हिमालय की है, यानी हिमालय की सबसे ऊंची चोटी। अगर हम बात करें ये ग्रेट हिमालय, तो ग्रेट हिमालय में यहाँ पे आपको मिलेगा माउंट एवरेस्ट, और उसके बाद ट्रांस हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो के टू है, के फोर है। ये सब किसके हैं, तो ट्रांस हिमालय के हैं। किसके? ट्रांस हिमालय के हैं। के टू की ऊंचाई आठ हजार छह सौ ग्यारह मीटर है। के फोर है, इसे गैसर ब्रोम के नाम से जाना जाता है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, आठ हजार आठ सौ पचास मीटर। ये किसकी है, तो ये आ, महान हिमालय के पार्ट हो। हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी किसमें पाई जाती है, तो ग्रेट हिमालय में पाई जाती है। हमेशा हिमाच्छादित रहती है। हिमाच्छादित का मतलब ये होता है कि इसमें टूट फूट हमेशा मतलब बना रहता है। हिमाच्छादित का मतलब हिम जो है या बर्फ जो है वो क्या होता रहता है, ग्लेशियर गिरते रहते हैं, इसलिए कहा जाता है कि हमेशा हिमाच्छादित होती रहती है। आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे। आप देखें इसमें भारत के मैप में अगर हम आपको भरना चाहें तो यहाँ पे आपको मिलेगा ये ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय के बाद में ये आपको मिलेगा बृहद हिमालय, बृहद हिमालय। अब यही बृहद हिमालय, उसके बाद आपको फिर मिलेगा लघु हिमालय, फिर आपको मिलेगा शिवालिक हिमालय। हिमालय की चार प्रादेशिक, हिमालय की चार डिवीजन में बांटा गया है। ट्रांस हिमालय के वन और के टू होता है। इसके आप देखेंगे तो यहाँ पे गौरी शंकर है, माउंट एवरेस्ट है, मंसालू है, छोयू है, कंचनजंगा है, नामचा बरवा है। अलग अलग हिमालय के अलग अलग चोटियां आपको देखने को मिलेंगी। तो हिमालय अगर भारत की बात करते हैं तो हिमालय इस तरीके से चार भागों में डिवाइड कर दिया गया है। अगर फिर आगे जब हम लोग पढ़ेंगे तो हिमालय का प्रादेशिक विभाजन होता है। कैसा विभाजन होगा? हिमालय के प्रादेशिक विभाजन की अगर हम बात करेंगे तो उसको नदियों के आधार पे, घाटियों के आधार पे बांट दिया गया है। जैसे यहाँ पे आपको मिलेगा तो सिंधु और सतलज के बीच में आएगा कश्मीर हिमालय या पंजाब हिमालय, सतलज और काली के बीच में कुमायूं हिमालय, उसके बाद काली और तिस्ता के बीच में नेपाल हिमालय, तिस्ता और ब्रह्मपुत्रा के बीच में आसाम हिमालय। तो हिमालय के अलग अलग पार्ट्स को आपको डिवाइड करना है, आपको कैसे पढ़ना है ये हम आपको बताते हुए चलते हैं। तो यहाँ से आप समझे, अभी आज जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो है ग्रेट हिमालय, महा ग्रेट हिमालय। ये नेपाल में इस तरीके से शुरू होता है और यहाँ पे नामचा बरवा पर्वत तक जाता है। कहाँ तक? नामचा बरवा पर्वत, ठीक है, ये है ग्रेट हिमालय। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट वाइज में इसको याद करेंगे। पहला इसमें लिखा है इसका विस्तार नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा पर्वत तक है। नामचा बरवा भी लिखा रहता है, बरवा भी लिखा रहता है। तो याद रखेंगे इसका विस्तार जो है कहां से कहां तक है? नंगा पर्वत, जो कि कहां पे है नंगा पर्वत? तो ये पंजाब में है। नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा पर्वत ये कहां पे है? तो अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में है। इसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट कहाँ पे है? ये ग्रेट हिमालय का हिस्सा है, महान हिमालय का हिस्सा है, या कहें हम सर्वोच्च हिमालय का हिस्सा है। इसका विस्तार जरूर याद रखिएगा, इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो पंजाब में एक है नम, नाम नंगा पर्वत और अरुणाचल प्रदेश में आपको मिलेगा नामचा बरवा पर्वत। इसी का विस्तार यहाँ से यहाँ तक है। उत्तराखंड अभी बताएंगे इसमें कि कहाँ पे कौन सी चोटियां पाई जाती हैं, तो याद रखेंगे नंगा पर्वत से लेकर कहाँ तक है नामचा पर्वत। सबसे ऊंची चोटी जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट वो किसका है हिस्सा है? तो महान हिमालय का हिस्सा, ग्रेट हिमालय का हिस्सा है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई लगभग कितना है? 8850 मीटर। अगर 48 दिया है ऑप्शन में तो लगाएंगे, नहीं दिया है तो ऐसे बढ़ गई है इसकी चोटी, 8850 मीटर हो गई है। माउंट एवरेस्ट कहाँ पे है? नेपाल में है, सब लोग जानते हैं। माउंट एवरेस्ट डे कब मनाया जाता है ये आपको याद करना है, तो कैसे याद करेंगे? तो ये भी आप याद कर सकते हैं। कहाँ पे है माउंट एवरेस्ट डे? 29 मई को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 29 मई को मनाया जाता है Mount Everest day. Mount Everest को नेपाल में देखें, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, कितनी बार पूछा गया है कि माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? सागर माथा के नाम से जानते हैं। यानी माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहते हैं? सागर माथा के नाम से जानते हैं। जबकि तिब्बत में लोग क्या बोलते हैं? तिब्बत में से चामोलुगमा के नाम से, चोमोलुगमा भी लिखा रहता है, चामोलुगमा भी लिखा रहता है, तो याद कर लेंगे इसको। तिब्बत में किस नाम से जानते हैं? तो चामोलुगमा के नाम से जानते हैं। जबकि नेपाल में इसे किसके नाम से जाना जाता है? सागर माथा के नाम से जाना जाता है। तिब्बती वर्ड है, सागर माथा का मतलब होता है, या चोमोलुगमा का पर्वतों की रानी, सागर माथा का मतलब होता है पर्वतों की रानी। नेपाल में इसे क्या कहा जाता है? पर्वतों की, पर्वतों की रानी के नाम से जाना जाता है। गंगा यमुना का उद्गम स्थान कहाँ, किस हिमालय में है? तो Mahan Himalaya में। ये पॉइंट आपको एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जो सारे पॉइंट्स हमने यहाँ पे क्लियर किए हैं। आप याद रखेंगे कि गंगा नदी का और यमुना नदी का उद्गम स्थान कहाँ पे है, तो इसी श्रेणी का हिस्सा है। इसको हम मैप में समझते हैं, मैप के जरिए देखें इसमें क्या क्या है। अगर हम बात करें अभी तक जो बताया है इसमें सबसे पहले किस चीज के बारे में, कि माउंट एवरेस्ट या नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा पर्वत तक है। तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पंजाब में आपको मिलेगा इस तरीके से नंगा पर्वत से लेकर नामचा पर्वत, यहाँ पे आपको नंगा पर्वत मिलेगा और यहाँ पे आपको नामचा बरवा पर्वत मिलेगा। ठीक, बीच में बहुत सारी पर्वत श्रेणियां हैं, वो आपको बताएंगे। गंगा और यमुना का उद्गम स्थान भी कहाँ पे है? इसी में है। ये गंगा है, यहीं से यमुना निकलती है, ये गंगा और यमुना का उद्गम स्थान है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट, ये नेपाल है पूरा, तो नेपाल में बहुत सारी चोटियां हैं। जैसे यहाँ पे आपको मिला गौरी शंकर है, धौलागिरी है, मनसालू है, छोयू है, और माउंट एवरेस्ट है, मैकालू है। ठीक है, ये माउंट एवरेस्ट जिसे हम कहते हैं, नेपाल में इसे क्या कहा जाता है? सागर माथा। सागर माथा का मतलब होता है पर्वतों की रानी, और चोम चामोलुगमा का मतलब भी होता है। तिब्बत, ये पार्ट जो है ये तिब्बत है, तिब्बत में इसे कहते हैं चामोलुगमा, चामोलुगमा के नाम से जानते हैं। तो अलग-अलग नाम है, अलग-अलग चीजें हैं, इसको आप याद करते हुए चलेंगे। ठीक है, तिब्बत में इसे क्या कहते हैं? चामोलुगमा कहा जाता है। जब और गंगा और यमुना का उद्गम स्थान भी कहाँ पे है? तो इसी हिमालय का हिस्सा है। आगे बढ़ते हैं अगली क्लास, अगले उस पे। इसकी ऊंचाई अगर बात करेगा तो कितना है? 8850 मीटर। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी या सागर माथा की ऊंचाई कितनी है? 8850 मीटर है। कितना है? 8850 मीटर है। 48 भी अगर ऑप्शन में दिया रहेगा तो उसको हम लगाएंगे। आगे बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ। देखें इस पर्वत श्रेणी में कई दर्रे पाए जाते हैं। दर्रा किसे कहते हैं? दो पर्वतों के बीच के रास्ते को दर्रा कहा जाता है। जैसे एक पर्वत यह है, एक पर्वत यह है, इसके बीच में कोई रास्ता निकला हुआ है, तो दो पर्वतों के बीच में को क्या कहा जाता है? दर्रा कहते हैं। दो पर्वतों के बीच के रास्ते को जहां से लोग आते जाते हैं उसे पास या दर्रा बोलते हैं। इसमें है कई दर्रे पाए जाते हैं, जैसे जोजिला दर्रा, बुर्जिला दर्रा, ये जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं। जब जम्मू कश्मीर की बात आप करते हैं तो आपको मिलेगा यहाँ पे बुर्जिला दर्रा, आपको यहाँ पे मिलेगा जोजिला दर्रा, ठीक है। जोजिला है, काराकोरम है और उसके बाद बनिहाल, ये चार दर्रे पाए जाते हैं जम्मू कश्मीर में। लेकिन आपको याद क्या करना है, जम्मू कश्मीर में आपको यही याद करना है, ये कौन सा दर्रा हो जाएगा? बुर्जिला दर्रा, और ये कौन सा दर्रा हो जाएगा? जोजिला दर्रा। दो दर्रे किसमें, बाकी दो आप ट्रांस हिमालय में पाए जाते हैं। काराकोरम दर्रा ट्रांस हिमालय पाया जाता है, बनिहाल दर्रा जो है वो लघु हिमालय में पाया जाता है। तो आ, सभी चीजें हैं, आपको पॉइंट वाइज याद करना है। कई दर्रे पाए जाते हैं, नाम याद रखेंगे, जोजिला दर्रा और बुर्जिला दर्रा, ये जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। बृहद हिमालय यानी ग्रेट हिमालय या महान हिमालय में अनेक चोटियां पाई जाती हैं। चोटियां का मतलब बहुत सारे पर्वत श्रेणियां चोटियां पाई जाती हैं, जैसे नंगा पर्वत, ये कहाँ पे है? पंजाब में है। बंदरपूंछ, कामेट, नंदा देवी, ये कहाँ पे? उत्तराखंड में। जब उत्तराखंड का मैप आप देखेंगे इस तरीके से, अगर हम भारत की मैप की बात करते हैं, ये अगर इस भारत के मैप में हम देखें तो कहाँ से आपको इस तरीके यहाँ पे मिलेगा, ये उत्तराखंड का मैप है, यहाँ पे आपको मिलेगा नंगा पर्वत, ये उत्तराखंड में। उत्तराखंड में अगर हम देखें तो कौन कौन सा पर्वत मिलेगा? कामेट है, बंदरपूंछ है और उसके बाद नंदा देवी, और बहुत सारे हैं, तो नंदा देवी पर्वत श्रेणियां है। फिर उसमें हम देखेंगे ये उत्तराखंड में पाया जाता है, कौन कौन से? बंदरपूंछ यहाँ से निकलती है यमुना, कामेट है, नंदा देवी है, उत्तराखंड है। धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गौरी शंकर, छोयू, माउंट मैकालू, ये कहाँ पे है? तो नेपाल में है। कैसे याद करेंगे इसको, देखेंगे इसमें अगर बात करें ये नेपाल है तो यहाँ से पर्वत श्रेणी शुरू होगी नेपाल में, यहाँ से पर्वत श्रेणी शुरू होगी। यहाँ पे आपको मिलेगा धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, इस तरीके से छोयू है, मा, फिर माउंट एवरेस्ट है, मैकालू। तो अलग अलग पर्वत श्रेणियां आपको कहाँ पे दिखाई देंगी? नेपाल में दिखाई देंगी। ठीक, इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो नेपाल में याद रखिएगा धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गौरी शंकर, छोयू, माउंट एवरेस्ट, मैकालू, और उसके बाद नेपाल में। कंचनजंगा की बात करें तो ये कहाँ पे है? तो सिक्किम में है। मैप में अगर आप देखना चाहेंगे तो मैप में देख सकते हैं, ये सिक्किम है और नेपाल है, इसके बॉर्डर पे आपको मिलेगा कंचनजंगा। सिक्किम में क्या मिलेगा आपको? कंचनजंगा। फिर नामचा बरवा, हमने बताया था नामचा बरवा ये कहाँ पे है, तो अरुणाचल प्रदेश में है, ये बना हुआ है आपके सामने। नामचा बरवा पर्वत कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में। इस तरीके से बहुत सारे पर्वतें हैं, ये नंगा पर्वत हो गया, कामेत हो गया, बंदरपूंछ हो गया और उसके बाद नंदा देवी हो गया, इधर है और ये सारे पर्वत श्रेणियां पाई जाती हैं। तो याद करने का तरीका कैसे है देखें, अगर हम बात करें नेपाल अपने दिमाग में बिठाए रहेंगे। सबसे पहले धौलागिरी, तो वहां पे धौलागिरी अन्नपूर्णा, अन्न का मतलब अनाज को धोते हैं, उसके बाद मन सालू, मन लगाकर गौरी शंकर, यानी गौरी और शंकर दोनों लोग क्या करते हैं, छो कर जाते हैं, यानी खा जाते हैं। तो छो, माउंट एवरेस्ट, मैकालू और उसके बाद कंचनजंगा ये सिक्किम में। अगर क्वेश्चन आएगा भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो कंचनजंगा, आठ हजार, आठ हजार पांच सौ निन्यानवे, eight five nine nine metre है कौन सा, मंजालू, ठीक है। नामचा बरवा अरुणाचल प्रदेश में है। वैसे अरुणाचल प्रदेश में डाफला, अबीर, मेरी, मिसमी, पटकोई बूम, ये सारी पहाड़ियां लघु हिमालय, लोअर हिमालय जब पढ़ाएंगे तो उसमें बताएंगे आपको। आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। आप देखें इसमें कुछ पॉइंट्स आपको सामने दिया गया है जो आपको याद करना है। सबसे पहले आपको ये पॉइंट दिख रहा होगा, ये शिखर की बात करता है, देश की बात करता है, ऊंचाई की बात करता है, ठीक। हिमालय के कुछ ऊंचे शिखर, हिमालय के कुछ ऊंचे शिखर की बात करता है, कुछ ऊंचाई की बात करता है। कैसे हमें याद करना है। सबसे पहले लिखा हुआ है माउंट एवरेस्ट। क्या लिखा हुआ है? माउंट एवरेस्ट। ये कहाँ पे है? तो नेपाल में है और इसकी ऊंचाई लिखी गई है 8848 मीटर, मीटर में ये दिया गया है, ठीक है, 8848 मीटर। फिर आपके सामने है कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है ये कहाँ पे है? तो भारत में है। वैसे सिक्किम, अगर कंचनजंगा पूछेगा कहाँ पे, ये ऊंचाइयां लिखी गई हैं, आपको ये याद रखना पड़ेगा क्योंकि चार ऑप्शन दे देता है और कहता है निम्नलिखित में से बताइए कि कौन सीरियल में नहीं है। तो ऊंचाइयां आपको याद रखना, आठ हजार आठ सौ, आठ हजार पांच सौ अट्ठानवे लिखा है, पांच सौ निन्यानवे भी लिखा रहता है कहीं कहीं पे। मैकालू जो है वो नेपाल में है, 8481 मीटर। धौलागिरी नेपाल में 8172 मीटर। नंगा पर्वत ये कहाँ पे है? पंजाब यानी भारत में है, अगर देखें तो 8126 मीटर। अन्नपूर्णा ये भी नेपाल में है, 8078 मीटर है। नंदा देवी की अगर हम बात करें तो ये भी भारत में, उत्तराखंड में है, 7000 यानी 7817, याद कैसे करेंगे, 7817। कामेट की बात करें तो कामेट भारत के उत्तराखंड में है, 7756, कितना है, 7756 है। नामचा बरुआ की बात करें तो यह भी भारत में है, 7756। दोनों यानी कामेट और नामचा बरुआ लगभग लगभग ये क्या है, सेम है। तो यह आप देख पा रहे होंगे कि जो यहाँ पे दिया गया है कि माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, मैकालू, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, ये सारे पर्वतों कहाँ पे है ये तो आपको पता है। स्टेट पूछेगा तो स्टेट भी पता होना चाहिए। माउंट एवरेस्ट नेपाल ये विदेश में है, कंचनजंगा की बात करें सिक्किम में है, ये भारत यानी सिक्किम में है, मैकालू, धौलागिरी, ये सब नेपाल, नामचा, नंगा पर्वत भारत पंजाब में है, अन्नपूर्णा ये नेपाल में, नंदा देवी उत्तराखंड, कामेत उत्तराखंड, नामचा बरवा ये कहाँ पे अरुणाचल प्रदेश भारत में। इसकी ऊंचाइयां जरूर याद रखिएगा, ऊंचाइयों से क्वेश्चन पूछता है तो क्या होते हैं, फंस जाते हैं कि कैसे इसका आंसर हम लोग करेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये थे पूरे स्लाइड जो हमने आपको अभी बताए। क्या क्या हमने आपको पढ़ाया है ये देख लेंगे एक बार फिर से। हमने बताया कि ग्रेट हिमालय की ऊंचाई लगभग कितनी है, 6100 मीटर है। महान हिमालय कहा जाता है, हिमाद्री हिमालय कहा जाता है इसे, तो हिमाद्री मतलब ग्लेशियर सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा ग्लेशियर है, बर्फ से ढका हुआ है। अगला जो क्वेश्चन हमने बताया इसमें कि ग्रेट हिमालय या बृहद हिमालय सबसे बड़ा हिमालय है। अन्य नाम उसके क्या क्या है, तो मुख्य हिमालय के नाम से जाना जाता है, मेन हिमालय के नाम से जानते हैं, हिमाद्री हिमालय के नाम से जानते हैं और महान हिमालय के नाम से। इसकी औसतन ऊंचाई इकसठ सौ मीटर है, ध्यान रखिएगा। इसमें हिमालय की ऊंची श्रेणी जो है इसी हिमालय में है, ये सदा हिमाच्छादित होती रहती है। क्वेश्चन आएगा कौन सा हिमालय है जो सदा हिमाच्छादित होता रहता है, तो वो है हिम, आ, महान हिमालय, ग्रेट हिमालय। इसमें हिमालय के हमने कुछ चीजें आपको बताई हैं। ग्रेट हिमालय कहाँ से शुरू होता है, कहाँ पे खत्म होता है, तो पंजाब यहाँ से आप शुरू करेंगे, इस तरीके से नेपाल में ये चला जाएगा। ये हो जाएगा नंगा पर्वत, बंदरपूछ, कामेट, नंदा देवी, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, गौरी शंकर, छोयू, माउंट एवरेस्ट, मैकालू, कंचनजंगा, नामचा बरवा। ये पर्वत आपको याद करना है। इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, अगले उसमें देखेंगे नंगा पर्वत इसमें हो गया, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई हमने बताया। नेपाल में ये माउंट एवरेस्ट है, नेपाल में इसे क्या कहा जाता है, तो सागर माथा के नाम से जानते हैं, जबकि तिब्बत में इसे चामोलुगमा कहते हैं। चामोलुगमा का मतलब होता है पर्वतों की रानी। गंगा और यमुना का उद्गम स्थान भी कहाँ पे है, तो महान हिमालय में है। हमने आपको मैप के जरिए बताया था। ये है गंगा और यमुना का उद्गम स्थान, ये हमारा तिब्बत है। यहां से उत्तराखंड के यानी गंगोत्री से निकलती है गंगा, और यमुना यमुनोत्री यानी बंदरपूछ से निकलती है यमुना, तो इसका स्थान हो जाएगा ये तिब्बत है। तिब्बत चाइना कब कब्जा किया था तिब्बत को चाइना 1959 में। यहाँ पे पर्वत या आप माउंट एवरेस्ट आप मान सकते हैं। माउंट एवरेस्ट जो है ऐसे आप भी रफली याद रखेंगे। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, 8850 मीटर लगभग लगभग है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला स्लाइड में हमने आपको बताया था कि बहुत सारी श्रेणियों में दर्रे पाए जाते हैं, जैसे जोजिला दर्रा हो गया, बुर्जिला दर्रा हो गया। बृहद हिमालय की चोटियां हैं नंगा पर्वत, बंदरपूंछ, कामेट, ये कहाँ कहाँ पे है ये आप देख सकते हैं। उत्तराखंड में कौन सा है, नेपाल में क्या क्या पाया जाता है, सिक्किम में क्या क्या है? कंचनजंगा, जो भारत की, भारत में सबसे ऊंची चोटी पूछेगा तो कंचनजंगा, भारत की पूछेगा तो के टू है, क्योंकि भारत की के टू कौन कितना है? आठ हजार छह सौ ग्यारह मीटर, ये के टू का वैल्यू है। अगला, ये श्रेणियों का क्रम हमने आपको बताया था। ये पहला माउंट एवरेस्ट है, दूसरा कंचनजंगा है, मैकालू है, धौलागिरा, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, कामेट और नामचा बरवा। इसकी ऊंचाई आपको दी गई है आठ हजार आठ सौ पचास, पाँच सौ इतना इतना इतना, ये सारी चीजें आपको याद करना है, ठीक। तो इसको आप अच्छे तरीके से पढ़िएगा, अच्छे तरीके से इसको डिस्कस कीजिएगा, याद कीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। ये Indian Geography है, अभी हम लोग, अभी हम आपको Indian Geography की थ्योरी दे रहे हैं। लास्ट में जब आप पूरी थ्योरी खत्म हो जाएगी तो मैप के जरिए सारी चीजों को फिल करवाएंगे। भारत में कितने पर्वत हैं, कितनी नदियां हैं, कितने झरने हैं, कितने दर्रे हैं, कितने नेशनल पार्क हैं, कितनी मिट्टियां पाई जाती हैं, कहाँ पे मिट्टी पाई जाती है, सारी चीजें फिल करेंगे। तो हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।